Morning my dear students, welcome to FS Inter College Duraniya Bareilly online classes. तो प्रिय बच्चों, लेक्चर नंबर ट्वेल्व टुडे, आज मैं आपको जो टॉपिक है present perfect continuous tense, present perfect continuous tense, तो इसके जो हिंदी वाक्य होते हैं उनको हम किस प्रकार से इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं। तो आइए सर्वप्रथम इसकी पहचान क्या होती है हिंदी वाक्यों की, यानी प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस जो टेंस होते हैं उसके हिंदी वाक्यों की क्या पहचान होती है, कैसे हम पहचानेंगे कि ये जो वाक्य है, ये जो सेंटेंस है वो किस टेंस का है। तो इस काल के के हिंदी वाक्यों के अंत में, हिंदी वाक्यों के अंत में रहा है, रही है, रहे हैं, रहा हूँ, रहे हों शब्द आते हैं। तो ये तो पहचान में फर्स्ट पॉइंट हो गया हमारा। इस काल के हिंदी वाक्यों के अंत में रहा है, रही है, रहे हैं, रहा हूँ, रहे हो शब्द आते हैं। सेकंड पॉइंट क्या होगा पहचान का, इसमें निश्चित तथा अनिश्चित समय दिया होता है। तो प्रिय बच्चों, सेकंड जो पहचान होगी हिंदी वाक्यों की, इसमें निश्चित तथा अनिश्चित समय दिया होता है। यानी इस काल के जो वाक्य होंगे हिंदी, तो उनमें जो है निश्चित यानी पॉइंट ऑफ टाइम या अनिश्चित समय पीरियड ऑफ टाइम दिया होगा। तो ये तो इस टेंस के वाक्यों की पहचान हो गई। अब नेक्स्ट इसका जो पार्ट आता है first affirmative sentences, affirmative sentences.
अब इस टेंस के जो अफर्मेटिव सेंटेंसेस होते हैं उनके हिंदी वाक्यों को किस प्रकार से हम ट्रांसलेट करेंगे, तो फर्स्ट रूल्स क्या होंगे? तो फर्स्ट जो रूल होगा, ही, सी, it, name आदि सिंगुलर सब्जेक्टों के साथ हैज़ बीन का प्रयोग करते हैं। तो ये तो फर्स्ट रूल हो गया। Second rule, I, we, you, they आदि प्लूरल सब्जेक्टों के साथ have been का प्रयोग करते हैं। तो प्रिय बच्चों, ये सेकंड रूल हो गया कि ही, सी, it, name आदि सिंगुलर सब्जेक्टों के साथ हैज बीन का प्रयोग करते हैं। आई, बी, यू, दे आदि प्लूरल सब्जेक्टों के साथ have been का प्रयोग करते हैं। अब इसका थर्ड जो रूल होगा, सभी, सभी कर्ताओं के साथ, सभी कर्ताओं के साथ मेन वर्ब, मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में, में आईएनजी जोड़ देते हैं। तो ये इसमें थर्ड पॉइंट हो गया, सभी कर्ताओं के साथ मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी जोड़ देते हैं। तो नेक्स्ट इसका क्या होगा रूल, तो फोर पॉइंट क्या है रूल का प्रिय बच्चों, से शब्द के लिए, से शब्द के लिए सिंस तथा फॉर का प्रयोग करते हैं। यानी हिंदी वाक्य में यदि से शब्द होगा लगा हुआ तो उसके लिए हमें सिंस या फॉर में से किसी एक का यूज़ करेंगे। नेक्स्ट, तो प्रिय बच्चों, यानी निश्चित समय के लिए हमें क्या लगाना है, सिंस का यूज करना है। यानी से शब्द जो आएगा हिंदी वाक्य में तो उसके लिए हमें सिंस या फॉर दोनों में से किसी एक का यूज करना है। अब कन्फ्यूज़न ये रहती है स्टूडेंटों को कि सिंस हम कहाँ लगाएं और फॉर हम कहाँ लगाएं। तो प्रिय बच्चों, अगर निश्चित समय है पॉइंट ऑफ टाइम तो सिंस लगाना है, और अनिश्चित समय है पीरियड ऑफ टाइम तो हमें फॉर का यूज करना है से के लिए। तो अब जैसे Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday अगर डे नेम है तब तो हम सिंस का यूज करेंगे, और अगर इस प्रकार से है two days, three days, four days, five days, ten days तो हमें फॉर का यूज़ करना है। अगर दिया हुआ है 1990, 1991, 1995 या 2014, 2019 इस प्रकार से अगर दी हुई है सन तो हमें सिंस लगाना है, और दिया हुआ है पाँच वर्ष से, छः वर्ष से, सात वर्ष से, आठ वर्ष से तो हमें फॉर का यूज करना है। दिया हुआ है जनवरी से, फरवरी से, मार्च से, अप्रैल से, मई से तो सिंस का यूज करेंगे। और दिया हुआ है टू मंथ, दो माह से, फाइव मंथ, पाँच माह से या टेन मंथ, दस माह से तो हमें फॉर का यूज़ करना है। फिर नेक्स्ट क्या है, अगर दिया हुआ है फोर ओ क्लॉक चार बजे से, थ्री ओ क्लॉक तीन बजे से या सेवन ओ क्लॉक सात बजे से तो हमें सिंस लगाना है। और दे रखा है अगर दो घंटे से, तीन घंटे से तो हमें फॉर का यूज करना है। नेक्स्ट क्या है, अगर दे रखा है उसमें पिछले दिन से तो हमें सिंस का यूज करेंगे, लास्ट डे हो या पिछले मंथ तो हम सिंस का यूज करेंगे, या लास्ट ईयर हो तो भी हम सिंस का यूज करेंगे। और अगर दिया हुआ है तीन सप्ताह से या पाँच सप्ताह से तो हमें फॉर का यूज़ करना है। अगर मॉर्निंग सुबह से, इवनिंग शाम से या यस्टरडे कल से तो हमें सिंस का यूज करना है। और अगर दिया हुआ है मैनी डेज कई दिन से तो हमें फॉर का यूज़ करना है। तो नेक्स्ट, तो प्रिय बच्चों, एक स्ट्रक्चर के बेस पे जो है हम हिंदी वाक्यों की जो है ट्रांसलेट करेंगे। तो स्ट्रक्चर बनेगा हमारा सब्जेक्ट हैज़ या have, subject के अनुसार यूज करेंगे, उसके बाद बीन आ जाएगा, वर्ब फर्स्ट में आईएनजी लग जाएगी, ऑब्जेक्ट, अदर वर्ड, फॉर या सिंस अंत में जो टाइम होगा, चाहे वो पॉइंट ऑफ टाइम हो चाहे पीरियड ऑफ टाइम हो, तो वो फॉर या सिंस के बाद यूज होगा। तो ये प्रिय बच्चों स्ट्रक्चर बना, subject has have been verb I N G object other word, for या सिंस में से एक का यूज करेंगे, फिर टाइम। तो ये स्ट्रक्चर बन गया। इस बेस पे हम हिंदी वाक्य को ट्रांसलेट करेंगे। एग्जाम्पल हो गया, रीना इस विद्यालय में, में 2013 से पढ़ रही है। तो प्रिय बच्चों ये हिंदी वाक्य हो गया, रीना इस विद्यालय में 2013 से पढ़ रही है। अब यहाँ पर देखो ये पॉइंट ऑफ टाइम है दिया हुआ, निश्चित समय है 2013, 2013 से इस विद्यालय में पढ़ रही है, निश्चित समय है दिया हुआ। तो अब इसको ट्रांसलेट हम इसी बेस पे कर देंगे जो स्ट्रक्चर दिया हुआ है। तो रीना प्रॉपर नेम है, सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो रीना। अब रीना के अनुसार हैज का यूज करेंगे। हैव अब मैं आपको बता चुका हूँ, राइट भी करा दिया, हैव आ गया। उसके बाद बीन, वर्ब क्या है हमारी मेन वर्ब, पढ़ना यानी पढ़ रही है, तो रीड, तो रीड में I N G लगा देंगे, रीडिंग हो जाएगा। अब देखना है ऑब्जेक्ट इसमें हमारे हिंदी वाक्य में है ही नहीं, ऑब्जेक्ट नहीं है, अदर वर्ड दिए हुए हैं इस विद्यालय में, तो इन this school. अब फॉर या सिंस में से हमें यूज करना है 2013 से, तो पॉइंट ऑफ टाइम दिया हुआ है प्रिय बच्चों, यही इसमें समझना है इस टेंस में सबसे ज़्यादा हमें। तो ये 2013 से है, तो यह निश्चित समय है, पॉइंट ऑफ टाइम, तो हमें से के लिए क्या लगाना है, सिंस का यूज करना है, सिंस 2013। इस प्रकार से जो हिंदी वाक्य था उसकी ट्रांसलेट क्लियर हो गई, करेक्ट। प्रिय बच्चों नेक्स्ट एग्जाम्पल, बे, बे जनवरी से मुझे विज्ञान पढ़ा रहे हैं। तो प्रिय बच्चों यानी जनवरी से, बे जनवरी से मुझे विज्ञान पढ़ा रहे हैं। तो यहाँ subject third person pronoun common gender हो गया दे। अब दे के साथ हमें हैव का यूज करना है, हैव रूल में मैं आपको बता चुका हूँ। तो have been आ जाएगा और मेन वर्ब क्या है? पढ़ाना। देखो जब हम स्वयं पढ़ते हैं तो, तो आता है रीड, जब हमें कोई अदर पर्सन अगर पढ़ाता है तो लिखेंगे हम टीच। तो यहाँ आएगा टीचिंग, वर्ब फर्स्ट में I N G connect हो गई। अब नेक्स्ट क्या आएगा? ऑब्जेक्ट में दिया हुआ है मुझे, तो मी हो जाएगा। अब दूसरा भी ऑब्जेक्ट दिया हुआ है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, क्या पढ़ाते हैं? साइंस। साइंस। अब कब से पढ़ाते हैं? पॉइंट ऑफ टाइम दिया हुआ है इसमें जनवरी से, तो हमें यहाँ से के लिए क्या यूज करना है? सिंस, निश्चित टाइम है तो सिंस जनवरी। तो इस प्रकार से जो हिंदी वाक्य था उसकी ट्रांसलेट बनी जाकर they have been teaching me since science since January. तो इस प्रकार से कंप्लीट हो गई। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, वह चार घंटे से इस मैदान में अपने दोस्तों के साथ फुटबॉल खेल रहा है। तो प्रिय बच्चों, सेंटेंस जो था हमारा हिंदी वाक्य थोड़ा लॉन्ग हो गया है, डरने की बात नहीं है। आइए ट्रांसलेट करते हैं। तो यहाँ सब्जेक्ट है वह, तो हम ही का यूज करेंगे, मस्कुलिन जेंडर है, सिंगुलर नंबर है। अब इसके अनुसार जो हमारी हेल्पिंग वर्ब होगी क्या आएगी? हैज़ आ जाएगी, तो हैज़ बीन हो जाएगा। अब मेन वर्ब क्या है प्रिय बच्चों? खेलना। तो हम क्या करेंगे? प्ले। प्ले भी नहीं होता है खेलना, तो I N G लगा देंगे प्लेइंग। अब कौन सा गेम खेल रहा है भैया? फुटबॉल। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर? फुटबॉल। अब किसके साथ खेल रहा है? अपने दोस्तों के साथ खेल रहा है। देखो अपने दोस्तों के साथ, तो जब रिलेशन होता है तो प्रीपोजिशन विद का यूज करते हैं हम। तो यहाँ क्या जाएगा? विद, क्योंकि रिलेशन है उसका फ्रेंड, दोस्ती का, फ्रेंडशिप है। तो यहाँ रिलेशन है अपने दोस्तों के साथ। अब ही के साथ अपने की जो स्पेलिंग हम लगाएंगे वो क्या लगाएंगे? His, his friends, यानी अपने दोस्तों के साथ। अब कहाँ खेल रहा है? कहाँ खेल रहा है? वो प्लेस तो हमें दे रखी है इसमें, इस मैदान में। तो हम लिखेंगे इन this ground, ग्राउंड। अब कब से खेल रहा है, टाइम भी दे रखा है, चार घंटे से। कितने घंटे से? चार घंटे से। चार घंटे से कैसा समय हो गया? अनिश्चित समय हो गया। कैसा समय हो गया? अनिश्चित समय हो गया, पीरियड ऑफ टाइम। तो से के लिए हम क्या लगाएंगे? फॉर। तो से के लिए हमें क्या यूज करना है? फॉर। अब चार घंटे से है तो फोर आवर्स, फोर आवर्स, चार घंटे हो गया। तो इस प्रकार से जो हिंदी वाक्य था वह चार घंटे से इस मैदान में अपने दोस्तों के साथ फुटबॉल खेल रहा है। तो हमने ट्रांसलेट किया, he has been playing football this his friend, यानी अपने दोस्तों के साथ, इन this ground, इस मैदान में। कब से? तो फोर, फॉर फोर आवर्स, यानी चार घंटों से। तो इस प्रकार से ये कंप्लीट हो गई। तो नेक्स्ट, तो प्रिय बच्चों, अगर हिंदी वाक्य चाहे वो कितना भी लॉन्ग हो, कितना भी लंबा हो, तो उसकी हम ट्रांसलेट बनाते हैं तो उसका प्रिय बच्चों रूल यही होता है कि हमने सब्जेक्ट राइट कर लिया, सब्जेक्ट राइट कर लिया। सब्जेक्ट को लिखने के बाद आप हिंदी वाक्य के पीछे चले जाओ, यानी कि इधर से इधर को आते जाएंगे, यानी इधर को रीड करते हुए आएंगे हम हिंदी को, ऐसे रीड करते हुए आएंगे, हिंदी को हम रीड करते हुए आएंगे इधर से इधर को आ रहे हैं, और इंग्लिश जो है हम इधर से इधर को लिखते हुए चले जाते हैं सेंटेंस में, यानी हिंदी वाक्य का जो सेंटेंस होगा उसकी ट्रांसलेट करने में कोई आपसे मिस्टेक नहीं होगी। ये मेथड हो रहा है इसका हिंदी वाक्य से इंग्लिश सेंटेंस बनाने का। प्रिय बच्चों नेक्स्ट, तो मेरे प्रिय बच्चों ये जो प्रेजेंट Perfect Continuous Tense था जिसके हिंदी वाक्यों के अंत में रहा है, रही है, रहे हैं, रहा हूँ, रहे हो शब्द आते हैं। और इसके बाद जो प्रेजेंट कंटिन्यूअस होता है उसमें भी आता है रहा है, रही हूँ, रहा हूँ, रहे हूँ। अंतर क्या कि इसमें जो है समय दिया होता है और उसमें समय नहीं दिया होता है। तो इसमें एक नोट पॉइंट आप नोट कर लेना अपने नोटबुक में या अपने मन में इसको ऐड कर लेना। तो वो कौन सा है? इस काल के वाक्यों में is, R, M का यूज नहीं करते हैं। ठीक, ये बात आपको लर्न करनी है कि इस काल के वाक्यों में is, R, M का प्रयोग यूज नहीं करते हैं। ठीक, तो प्रिय बच्चों जो आपकी अगर ग्रामर की बुक होगी आपके पास तो उसमें से इसकी जो एक्सरसाइज हो अफर्मेटिव सेंटेंसेस की, तो इसी बेस पे जो मैंने आपको लेक्चर दिया है इसी बेस पे आप उसको ट्रांसलेट कर लेना इंग्लिश में। तो प्रिय बच्चों नेक्स्ट लेक्चर में, नेक्स्ट वीडियो में see you again, watching for thanks. जय हिंद, जय भारत।